सर मेरा नाम मंजू है मैं दिल्ली से आई हूँ सर मैंने को सर मेरी ये मांगए कि स्सी ने जितने भी एज़ाम लिया जाए वो दिल्ली पुलिस के अंस्टेबल हो जाए वो सीप्यू हो जाए वो MTS हो सब में इनका गोटाला है सर मैं चाहते हूं कि सब का सीप्याइ जाँच हो इधिकार चाहते हैं सर ये इतिहास गवा है जब जब किसी नहां हमारा धिकार Hahn को जद दबाने की कोसित करें intelligence तो हम उठेंगे हम अपने धिकार को लेंगए सार हमें सीप्याइ जाँच चाहिए सब्सक्राइब करें सबस्क्राइब हम उन्हें को दोหाने हैं अधिकार कि दूसरे को दे रहे चार साल तैयारी करके हमारी क्या हलत हो गई है लेकिन आज तक भुदन नहीं बोले हैं कि इनमें गोटाले चल ले हैं पेपर लीक हो रहे हैं तो यह अभी आपके मन में कैसा है साथ दिन से लागा था यह तो पहले से भी आपने बोला है क्योंकि जो मेरे बगल में लड़की बैठी थी वो एक्जाम देड़ी थी उसको माउस पकरना नहीं आ रहा था और उसके जब मैंने आंसर की देखी तो उसके 46 से देन उसके बाद जब रिजल्ट आया तो उसके 9 नंबर बढ़ गए मतलब क्या होता है 9 नंबर बढ़ने का हमा पाइमानी नंबर कैसे आगे और तिरानमे नमर कैसे आगे सरी बताओ और लास्ट रिम जब बैकेंसी देडी तेरा की सार उसमें यह था पांसो बारा वेकेंसी थी और पेपल का लेवल भी टफ नहीं था फिर भी मैलिट इने डाउन मैलिट बिल्कुल सही गई थी और इस बार पेपर भी हाड और मैलिट कहां पुंचा देनोंने और सबसे बड़ी बात दिए देखो सर की वेकेंसी होने के बाद भी इतनी यह हो बाइमानी मतलब 12 लाग रुपे देगा उसी की जौब है अर यह बता दो मतलब 12 लाग देगा सबसे पहले अपनी पैसे लेगा ना वह पर देखो चलाएगा वह तो चुछिए ज़ाएगा वह तो ब्रस्टा चार करी रहे हैं एससी की नोगे सर्मितनी महनत करते हम लोग दि कर साथ है जो बच्चे पढ़तै हैं और अच्छी तैयारी करते है वह बच्चे उनके साथ में कर इस्वास गात होता है और वह तो पर Τव्रें यह मंच lipstick करता है और वाज आदेकारी इनको देखने रहे हैं, सोचने रहे हैं CBI जाज कराओ, सारे पेपर कैंसिल कराओ क्योंकि पेपर कैंसिल करवाने से कुछ नहीं होगा गोटाले फिर बढ़ेंगे इसे अच्छा आप CBI जाज कराओ और पेपर भी कैंसिल कराओ और जो वो टॉपपर है ना उस टॉपपर को यहां लाओ, हमारे सामने दिखाओ कितनी नौलेज है उसको हम खुद उसके सामने देंगे